हेलो मेरे बावर्चियों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? तो यार बहुत टाइम हो गया था पनीर के साथ, सोचा कुछ अलग ही बना लिया जाए। तो यहाँ पे हम ऐसे पनीर का पूरा टुकड़ा ले लेंगे, आप पीसेस भी ले सकते हो। उसके ऊपर आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच छोटा वाला जो लाल मिर्च का होता है वो लेके मिक्स करेंगे और पनीर को चारों तरफ से अच्छी तरीके से इसमें मैरिनेट करके पाँच मिनट के लिए रख देंगे। फिर एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई के अंदर मैं यहाँ पे ऑयल ऐड कर दूँगी। तो दो बड़े चम्मच के करीब हमें इसमें ऑयल डाल देना है। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद यहाँ पे मैं पनीर का ब्लॉक इसमें डाल दूँगी और अच्छे तरीके से दोनों साइड से इसको क्रिस्पी ब्राउन होने तक हमने पका लेना है। अब देखो बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है पनीर बहुत ज़्यादा एकदम स्टिफ हो गया है, अंदर से सॉफ्ट नहीं है। उसका भी इलाज और टिप मैं अभी आपको बता देती हूँ। एक बार पनीर आपका जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो तो उसके बाद एक बोल लीजिए। बोल के अंदर यहाँ पे मैंने नॉर्मल आरओ का पानी लिया है, उसके अंदर हम हमारा पनीर डाल देंगे। इससे ये ऊपर से क्रिस्पी रहेगा और अंदर से एकदम सॉफ्ट। हुआ ना आज का ये वाला टिप बहुत ही काम का। तो उसके बाद फिर उसी ऑयल में मैंने यहाँ खड़े मसाले जैसे कि एक तेज़पत्ता, दो लौंग और साथ ही साथ में एक मोटी इलायची और आधा इंच के करीब दालचीनी डाली। फिर यहाँ पे दो बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे और साथ ही साथ आधे चम्मच के करीब यहाँ पे जो धनिया आता है ना, मोटा वाला धनिया, उसके सीड्स डाल देंगे। अच्छे तरीके से फिर सबको ब्राउन होने के लिए रख देंगे। फिर दूसरी साइड हम एक बोल ले लेंगे। बोल के अंदर जाएगा आधा कप के करीब दही। दही में ऐड कर देंगे हम लोग आधा चम्मच के करीब हल्दी, साथ ही साथ एक चम्मच सूखे धनिए का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी ये जो ग्रेवी का बेस है रेडी हो चुका है। अच्छे से इसको मिक्स करना है, कोई लम्प्स ना रहे। तो आप देख सकते हो कितना स्मूथ हमारा बेस बन के रेडी हो गया है। अब यहाँ पे अच्छे से जब ब्राउन हो जाएंगे हमारे प्याज तो उसके अंदर ऐड कर देंगे हम दही वाला पेस्ट। तो सबसे पहले तो मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। यहाँ पे जितने हमने प्याज लिए उतना ही टमाटर लिया है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और जब अच्छे से ये टमाटर और प्याज मिक्स हो जाएंगे तो इसके अंदर हम लोग ऐड कर देंगे हमारे दही वाला मिक्सचर। एक्स्ट्रा मसाले ऊपर से डालने की ज़रूरत नहीं ही पड़ेगी क्योंकि दही में हमने सारे मसाले ऐड कर दिए हैं। तो एक बार दही वाला मिक्सचर डालने के बाद इसे अच्छे से हमने मिक्स कर देना है। तब तक पकाएंगे जब तक कि ऊपर बिल्कुल ना अच्छे से ऑयल अलग ना हो जाए। इसमें हम आधा कप पानी डालेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्ची मुझे कम लगी, आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। फिर उसके ऊपर थोड़ी सी और कसूरी मेथी, एकदम ढाबे जैसी ग्रेवी बन के रेडी है। अब ग्रेवी तैयार है तो आपको पता ही है आगे क्या करना है। थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे।
अब हम इसके अंदर अच्छी तरीके से जो है नमक डालने के बाद हिला लेंगे। हमने पहले नमक इसलिए नहीं डाला क्योंकि दही के फटने का चांस रहता है। अब हम क्या करेंगे कि इस ग्रेवी के अंदर मटर डाल देंगे। आप ताज़े मटर मेरी तरह इस्तेमाल कीजिए या सफल के भी कर सकते हैं। और फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, बॉयल आने देंगे, कवर करके पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे ताकि हमारे ये जो मटर है अच्छे से गल जाएँ, ग्रेवी भी थोड़ी अच्छे से कुक हो जाए। एक बार हमारी ग्रेवी कुक हो जाए, उसके अंदर हम डाल देंगे पनीर के पीसेस। ये वही पनीर है जिसे हमने शैलो फ्राई किया था और पानी में डाल के रखा था। देख सकते हो कितने अच्छे सॉफ्ट पीसेस हैं, अभी भी स्पॉन्जी भी हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम कर देंगे दो मिनट के लिए कवर करके इसे कुक और फिर उसके बाद कर देंगे गैस को बंद और फिर ऊपर से डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। ये हमारी ढाबे स्टाइल मटर पनीर बन के बिल्कुल देसी स्टाइल में रेडी है। इस तरीके से बनाएंगे तो मेरी मानिए आपके घर वाले दो नहीं चार रोटी खाएंगे। ऊपर से थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल दी है मैंने एकदम ढाबे वाला लुक देने के लिए। और यमी टेस्टी मटर पनीर रेडी है। इसे लच्छा पराठा राइस के साथ एंजॉय कीजिए। इसके साथ आपको और कोई सब्ज़ी या दाल बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। ये खुद ही खुद में एक पूरा मेन कोर्स है। बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही यमी टेस्ट आएगा, सबको पसंद आने वाला है। ये वाला जो रेसिपी है आपको अब बाहर जाके खाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर पे ही एकदम शानदार तरीके से बाहर जैसा खाना मिलेगा आपको। उसके लिए कर लीजिए मेरे फटाफट चैनल को सब्सक्राइब।